डिक्टेशन शुरू होगी पाँच सेकंड बाद। चीन अपनी आदत के मुताबिक फिर दगाबाजी पर उतर आया है विराम। पिछले दिनों चीन ने अपने सैनिकों की तैनाती को लेकर जो रवैया अपना रखा है, उससे साफ लग रहा है कि वह वास्तविक नियंत्रण रेखा एलएसी पर वादे के मुताबिक हालात सामान्य करने के मूड में नहीं है विराम। पूर्वी लद्दाख क्षेत्र से सटे चीन के हिस्से वाले इलाके में अपने चालीस हजार सैनिकों की तैनाती से चीन के इरादों को भांपना आसान है विराम। न केवल चीनी सैनिकों की इस तरह से तैनाती की जा रही है, बल्कि चीन पूर्वी लद्दाख में गतिरोध वाले स्थानों पर सैनिकों की संख्या घटाने के अपने वादे से भी पीछे हटता दिख रहा है विराम। सैन्य और राजनयिक स्तर पर बातचीत के बावजूद ऐसा लगता है कि चीन के साथ सीमा विवाद का समाधान निकलने में अभी वक्त लगेगा विराम। हैरत की बात यह है कि चीन का यह दुस्साहस ऐसे वक्त में हो रहा है जब वह खुद कोरोना संक्रमण फैलाने के आरोपों से चारों तरफ से घिरा है विराम। यह ऐसा वक्त है जब दुनिया के कई बड़े देश चीन के साथ अपने कारोबारी व राजनयिक संबंधों की समीक्षा करने में जुटे हैं विराम। यह बात सही है कि चीन की हरकतों का जवाब देने के लिए हमारी सेना भी मुस्तैद है विराम। लद्दाख में हमारे अतिरिक्त सैनिकों की तैनाती भी इसी वजह से की गई है विराम। पिछले दिनों ही लद्दाख पहुँचे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी कह चुके हैं कि चीन और पाकिस्तान के फ्रंट पर किसी भी तरह की अप्रिय स्थिति से निपटने के लिए भारतीय सेना हमेशा तैयार है विराम पैरा। गलवान घाटी को लेकर हुए संघर्ष में हमारे जवानों की शहादत के बाद भारतीय सेना की यह सतर्कता लाजमी भी है विराम। वैसे भी गलवान घाटी समेत एलएसी की अवहेलना करते हुए नित नए तथ्य बुनना चीन की फितरत में है विराम। चौतरफा घिरने के बावजूद चीन की यह आक्रामकता समझ से परे है विराम।
अमेरिका के आंख दिखाने के बाद चीन खुद को सुपर पावर की दौड़ में बनाए रखना चाहता है विराम। शायद यही वजह है कि पहले वह भारत के आसपास के छोटे देशों को दबाव में रख अपनी चौधराहट बनाए रखने में जुटा है विराम। जिस तरह से चीन वास्तविक नियंत्रण रेखा पर अपनी सैन्य ताकत बढ़ाने में जुटा है, उसे देखते हुए भारत को भी अपनी सामरिक तैयारी और मजबूत करनी होगी विराम। लद्दाख सेक्टर में चीनी सेना के जमावड़े के जवाब में भारत की भी माकूल तैयारी है विराम। यह भी समझना होगा कि चीन अपनी विस्तारवादी नीतियों के साथ खुद को अमेरिका के खिलाफ स्थापित करने के प्रयासों में जुटा है, लेकिन इसका असर उल्टा हो रहा है और दुनिया के कई देश अमेरिका के नज़दीक जाते दिख रहे हैं विराम। जहां तक कि भारत और चीन का सवाल है, यह बात सही है कि दोनों देशों के बीच सीमा विवाद को लेकर बातचीत के प्रयास भी जारी हैं विराम। इन प्रयासों में सिर्फ भारत का रुख ही सहयोगात्मक दिखता है विराम। चीन की चालबाजियां हमेशा से ही दुष्टता से भरी रही हैं विराम। हमें चीन के इन इरादों से सचेत रहना होगा विराम। वैश्विक मंच पर चीन यों तो खुद ही अलग थलग हो रहा है, लेकिन इसी वजह से उसका कुटिल रवैया गाहे बगाहे सामने आ ही जाता है, यह भी समझना होगा विराम। स्टॉप।